क्या अस्थमा पेशेंट Lemon ले सकता है या नहीं? जी हाँ, मैं हूँ Dr. Nivedita और आज इस video में मैं आपसे बात करूंगी कि अस्थमा के पेशेंट्स को नींबू लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। जी हाँ, जब भी हम अस्थमा के बारे में बात करते हैं तो आपने सुना होगा ये इम्यूनिटी से रिलेटेड एक प्रॉब्लम है जिसमें आपकी इम्यूनिटी रिएक्ट करती है बाहर के एलर्जेंस के खिलाफ और आपकी जो श्वास की नली है उसमें सिकुड़न पैदा हो जाती है और वहाँ पे बलगम पैदा होता है, जिसकी वजह से श्वास का आना जाना काफ़ी मुसीबत भरा हो जाता है और आपको सांस लेने में काफ़ी मुसीबतों का सामना करना पड़ता है। उसी के साथ साथ बलगम पैदा होने की वजह से खांसी आती है और आपकी जो रोज़मर्रा की दिनचर्या है वो काफ़ी बाधित होती है। तो अगर हम बात करते हैं अस्थमा को ठीक करने की, तो बार-बार आपकी इम्यून सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करने की बात की जाती है और जब बात होती है इम्यूनिटी की तो उसमें VITAMIN C का बहुत बड़ा रोल आ जाता है। VITAMIN C बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपकी इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग बनाने के लिए। और जब हम Lemon की बात करते हैं तो Lemon के अंदर VITAMIN C प्रचुर मात्रा में होता है। तो अगर आप अस्थमेटिक पेशेंट्स हैं तो आपको Lemon को ज़रूर उपयोग करना चाहिए। हाँ जी, VITAMIN C से रिच होने की वजह से ये आपकी इम्यूनिटी को तो ठीक करता ही है, इसके अंदर काफ़ी सारे antioxidants हैं जो आपकी इम्यूनिटी को बढ़ाते हैं और रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ने की वजह से सेकेंडरी इन्फेक्शन जो होता है उसके चांसेस काफ़ी कम हो जाते हैं। इसी के साथ साथ इसके अंदर Citric acid है जो आपके लंग्स को डिटॉक्स करता है, लंग्स को क्लिंस करता है, जिसकी वजह से जो आपकी लंग्स के अंदर इन्फ्लेमेशन पैदा हो रही है, बलगम की वजह से वहाँ पे जो इन्फ्लेमेशन की वजह से जो वहाँ पे बाधा उत्पन्न हो रही है सांस के आने जाने में, उसको ठीक करने में काफ़ी हद तक लाभप्रद साबित होता है। तो अगर आप अस्थमा के पेशेंट हैं तो आप अपनी दिनचर्या में Lemon को ज़रूर शामिल करें। बस आपको ध्यान इतना रखना है कि जब भी हम अस्थमा के पेशेंट्स की बात करते हैं तो उन्हें खट्टी चीज़ों से दूर रहने के लिए कहा जाता है। तो खट्टी चीज़ें आपको कम लेनी है, लेकिन Lemon की जब हम बात कर रहे हैं तो वहाँ पे आपकी VITAMIN C रिच होने की वजह से ये आपको हेल्प करेगी अस्थमा को ठीक करने के लिए। आपको इसे लेना कैसे है, इसको आपको गर्म पानी में डाल के लेना है, तो इसकी जो ठंडक है वो निकल जाएगी और आपको हेल्प करेगा आपके लंग्स को क्लेंस करने में। इसी के साथ साथ अगर आप चाहें तो इसके अंदर नमक मिला के या इसके अंदर शहद मिला के भी ले सकते हैं। दोनों ही तरीके से Lemon को लेना अस्थमा के पेशेंट्स के लिए काफ़ी ज़्यादा लाभप्रद है। ध्यान बस इतना रखना है कि आपको ये दिन के समय लेना है, बहुत ज़्यादा सुबह या शाम के समय आपको ये नहीं लेना है। Lemon बहुत ही अच्छा है अस्थमा के पेशेंट्स के लिए, ये इस video में मैंने आपको डिटेल में समझाया। अगर आपको अस्थमा से रिलेटेड कोई भी क्वेरी, कोई भी प्रश्न आपके दिमाग में है, कमेंट करके हमें बता सकते हैं या दिए हुए नंबर्स पे कॉल करके भी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। मैं और मेरी टीम पूरी तरीके से कोशिश करेगी आपकी हेल्प करने की। नमस्कार।